नमस्कार सलाम, मेरा नाम है अरसलान। Uttar Pradesh में मतदाता सूची की गड़बड़ियों की शिकायतें अक्सर उठा करती हैं। पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर फर्जी मतदान का भी आरोप लगाते हैं, लेकिन अब Samajwadi Party की एक शिकायत से खुलासा हुआ है कि Kannauj में मतदाता सूची में ऐसा खेल हुआ था कि असली मतदाता से पांच गुना ज्यादा फर्जी वोटर को शामिल कर लिया गया। दरअसल सपा के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने 28 अगस्त 2023 को छिबरामऊ विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के बूथ संख्या 177 मोहल्ला बजरिया की voter list में गड़बड़ी की शिकायत मुख्य निर्वाचन अधिकारी से की थी। आरोप था कि यहां 138 नाम फर्जी हैं। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने सपा की शिकायत पर जांच कमेटी गठित कर दी। कमेटी की जांच जब पूरी हुई तो पता चला कि खेल छोटा मोटा नहीं बल्कि बड़े पैमाने पर हुआ था। असली से ज्यादा फर्जी नाम यहां शामिल थे। इन 138 में 115 लोग फर्जी थे और 23 मतदाता ठीक पाए गए थे। अब गाज बीएलओ प्रभुदयाल पर गिरी है। पेशे से सफाई नायक प्रभुदयाल की लापरवाही से फर्जी मतदाताओं का नाम सूची में शामिल कर लिया गया था। आगामी 17 अक्टूबर को नई मतदाता सूची प्रकाशित की जाएगी। अब इस मुद्दे पर Samajwadi Party के मुखिया akhilesh yadav ने भी ट्वीट कर निशाना साधा है। Akhilesh yadav ने कहा कि भाजपा सरकार के भ्रष्टाचार से मतदाता सूची तक नहीं बची है। Kannauj में सपा की आपत्ति और शिकायत से छुपा हुआ ये सच सामने आया है कि एक बूथ में जितने नाम सही नहीं हैं उनसे पांच गुना ज्यादा नाम फर्जी हैं। अगर ईमानदारी से जांच हो जाए तो केवल Kannauj के एक बूथ में ही नहीं, Uttar Pradesh के हर एक बूथ में ये भाजपाई घोटाला सामने आएगा। चुनाव आयोग संज्ञान ले और दंडात्मक कार्रवाई करने के बाद मतदाता सूची को सत्यापित कर सुधारे। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी अक्सर चुनाव में इस तरह के आरोप लगाती है कि Samajwadi Party फर्जी मतदान को बढ़ावा देती है, मतदाता की पहचान के बिना वोटिंग कराना चाहती है। लेकिन सपा की इस शिकायत पर हुई जांच से अब खुलासा हो गया है कि गड़बड़ कहीं और है। असल खेल तो मतदाता सूची में ही हो जाता है। 2024 का चुनाव नजदीक है, ऐसे में Samajwadi Party की सक्रियता ने ये खेल पकड़वा दिया है। निर्वाचन आयोग को इस गड़बड़ी पर क्या एक्शन लेना चाहिए और बीएलओ के अलावा भी क्या कोई जिम्मेदार है? हमें कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रतिक्रिया लिखकर दे सकते हैं। नमस्कार।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat Ek Soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।